नमस्कार, shabd Sanchi के समाचार बुलेटिन में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं हेडलाइन से। रीवा में जबलपुर एस टी एफ की दबिश, भारी मात्रा में नशीली कफ सिरप, टेबलेट और कैप्सूल बरामद। रीवा से ग्वालियर जा रही बस को डंपर ने मारी भीषण टक्कर, सैनिक स्कूल के एक छात्र की मौत, 35 यात्री घायल। पति की बर्बरता का शिकार हुई पत्नी ने संजय गांधी अस्पताल रीवा में बच्चों के साथ गुजारी रात, सुबह पहुंची SP ऑफिस। रीवा में गुढ़ की घटना को लेकर विभिन्न सामाजिक संगठनों ने रैली निकालकर आरोपियों को फांसी देने की मांग की। रीवा में शिल्पी प्लाजा के पीछे स्थित बरगद के पेड़ और हनुमान जी के मंदिर को हटाए जाने का विरोध। रीवा जिले के गुढ़ की घटना ने लिया राजनीतिक रंग, महिला कांग्रेस ने घटना स्थल का किया शुद्धिकरण। रीवा में दुकान बंद कर घर जा रहे व्यापारी को कार ने मारी टक्कर, हुई मौत। सतना में अश्लीलता और मारपीट के आरोपी को 5 साल बाद 3 साल की सजा। सीधी में पर्यटकों को हुए मौसी बाघिन के दीदार, जो 4 शावकों के साथ कर रही थी जंगल की सैर। दिवाली छठ पूजा पर ट्रेनों में खचाखच भीड़, गेट पर लटक कर और टॉयलेट में बैठकर सफर करने को मजबूर। मिस इंडिया निकिता पोरवाल से नाराज हुए उज्जैन महाकाल मंदिर के पुजारी। एमपी में सरकारी कर्मचारियों का डीए 4% बढ़ा, जनवरी 2024 से मिलेगा एरियर। और जम्मू कश्मीर के अखनूर में सोमवार को सुरक्षा बलों ने 3 आतंकियों को मार गिराया।
Varsha gold palace and diamond Dhanteras और दिवाली की शुभकामनाओं के साथ आपके लिए लेकर आए हैं एक लाख की खरीदारी पर 24 कैरेट सोने के सिक्के का उपहार एवं मेकिंग चार्जेस और डायमंड ज्वेलरी पर 25% की छूट। यही नहीं, हर खरीदारी पर पाइए निश्चित उपहार। तो आज ही पधारे नरेंद्र नगर अमहिया में हमारे संस्थान। हमारा फोन नंबर है nine seven five two one nine eight zero three four और nine six three zero four nine two three eight zero. तो देर ना करें, सीमित समय के लिए है ये सौगात।
अब खबरें जानते हैं विस्तार से। रीवा जिले के गुढ़ में हुए गैंग रेप कांड को लेकर शहर में विभिन्न सामाजिक संगठनों ने रैली निकालकर विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान आरोपियों को फांसी की सजा दिए जाने की मांग की गई, जिससे कि ऐसी घटनाएं दोबारा ना हों। आरोपियों के ऐसे कृत्य के कारण समाज में डर का माहौल पैदा हो गया है। जिले में दार्शनिक एवं पर्यटक स्थलों में लोग जाने से डरने लगे हैं। सामाजिक संगठनों ने पीड़िता को आर्थिक सहायता और पीड़िता या उसके पति को शासकीय नौकरी देने की मांग की है। साथ ही पर्यटक स्थल में पुलिस चौकी स्थापित कर पुलिस दल तैनात करने की मांग उठाई गई है।
नीलम चौरसिया, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष, चौरसिया समाज, रीवा। इतना घिनौना कृत्य हुआ है कि समाज को क्या पूरी दुनिया को जागृत कर दिया जाए तो कम होगा, क्योंकि ये लगातार रेप की घटनाएँ हो रही हैं और जो ये घटना हुई है बहुत ही गलत। इतना तो घिनौना काम इंसान को सोचकर भी डर लगता है कि हमारी आज बेटियाँ कैसे सुरक्षित होंगी, बहुएँ कैसे सुरक्षित होंगी, माताएँ कैसे, किसी जात, किसी वर्ग, किसी उम्र का कोई लिहाज ही नहीं रह गया है संसार में कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। आज हम सब एकत्रित हुए हैं, कलेक्टर को ज्ञापन देंगे, उनसे ये निवेदन करेंगे कि उन सारे बलात्कारियों को फांसी की सज़ा दी जाए और नारियों के सम्मान में जो भी ऐसा व्यक्ति सामने आता है कभी किसी तरह भी उसको छोड़ा नहीं जाए और पुलिस प्रशासन को भी आगाह किया जाए कि महिलाओं के सम्मान में सबसे पहले खड़े होकर उनकी सुरक्षा के लिए, उनके लिए एफआईआर करना, उनके लिए अपराधियों को पकड़ना, सारी दौड़ भाग में अपना अग्रिम भूमिका निभाकर हम महिलाओं का सम्मान बचाएं। और कलेक्टर मैडम भी खुद एक महिला हैं, तो उनसे ये निवेदन रहेगा हमारा कि महिलाओं के सम्मान में वो भी फांसी की सज़ा सुनाने में उन सभी अपराधियों को हमारा तत्पर होकर मदद करें, हमारा साथ दें और महिलाओं के सम्मान की रक्षा करें।
रीवा जिले में एसटीएफ की जबलपुर इकाई ने दबिश देकर भारी मात्रा में नशीली कफ सिरप सहित टैबलेट और कैप्सूल बरामद की है। जिले के गुढ़ क्षेत्र में कार्रवाई करते हुए एसटीएफ टीम पिता पुत्र को गिरफ्तार कर जबलपुर ले गई। बताया गया है कि आरोपी अपने ही घर में ईंटों के ढेर के पीछे सब्जियों के कैरेट में नशीली सामग्री को छुपा कर रखते थे। एसटीएफ थाना भोपाल में रीवा जिले के गुढ़ क्षेत्र अंतर्गत वार्ड क्रमांक 10 सब्जी मंडी निवासी गजेंद्र पांडे 43 वर्ष एवं ज्ञानेंद्र पांडे 19 वर्ष पिता पुत्र के खिलाफ एनडीपीएस एक्ट और ड्रग कंट्रोल एक्ट के तहत अपराध दर्ज कर कार्यवाही की गई है। बताया गया है कि आरोपियों को जबलपुर न्यायालय में पेश किया गया, जहां से जेल भेज दिया गया है। रीवा शहर के सिविल लाइन थाना क्षेत्र अंतर्गत पद्मधर कॉलोनी के समीप बीती रात करीब 12 बजे हुए सड़क हादसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई। घटना के बाद टक्कर मारने वाली कार सहित चालक फरार हो गया। पूरी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हुई है। पद्मधर कॉलोनी निवासी शशिकांत पुरवार छोटी पुल के पास किराने की दुकान संचालित करते थे। देर रात स्कूटी से घर जाते समय दुर्घटना का शिकार हो गए। मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में डंपर की टक्कर से यात्री बस खाई में पलट गई। हादसे में सैनिक स्कूल रीवा के तेरह वर्षीय छात्र की मौत हो गई और लगभग 35 यात्री घायल हो गए। हादसा रविवार की आधी रात को हुआ।
छतरपुर जिला मुख्यालय से 24 किलोमीटर दूर बागेश्वर धाम तिराहे पर रीवा से ग्वालियर जा रही बस को डंपर ने भीषण टक्कर मारी। इसके बाद बस खाई में पलट गई। हादसे में घायलों को तुरंत छतरपुर जिला अस्पताल ले जाया गया। तीन यात्रियों की गंभीर हालत देखते हुए ग्वालियर रेफर किया गया है। हादसे में बेटे को खोने वाले दिनेश राठौर ने सिसकते हुए कहा कि बेटा रीवा के सैनिक स्कूल में पढ़ता था। दो दिन पहले उसने फ़ोन किया कि दीपावली की छुट्टियाँ हैं, पापा मुझे लेने आ जाओ। मैं बेटे को लेकर बस से आ रहा था, तभी छतरपुर के बागेश्वर धाम के पास एक्सीडेंट हो गया। वो बस के नीचे दब गया था। मैंने लोगों से मदद के लिए कहा, चिल्लाया कि मेरे बेटे को निकालो, लेकिन किसी ने नहीं सुनी। काफ़ी देर बाद बेटे को निकाला गया, जब तक उसने दम तोड़ दिया। रीवा जिले के मनगवा थाना क्षेत्र में पति ने अपनी पत्नी और पाँच बच्चों के साथ मारपीट की। इतना ही नहीं, मारपीट के बाद पत्नी और बच्चों को घर से बाहर निकाल दिया, जिसकी शिकायत पत्नी ने मनगवा थाने में भी की, लेकिन पुलिस द्वारा कार्रवाई नहीं किए जाने पर महिला अपने बच्चों को लेकर रीवा के SP ऑफिस पहुँची। पीड़िता सुषमा मिश्रा ने बताया कि उसके पति उमेश मिश्रा नशे की हालत में घर आए और बच्चों के साथ मारपीट करने लगे। उसके साथ भी मारपीट की, जिसके बाद अपने पाँच बच्चों को लेकर वो रीवा आ गई, जहां संजय गांधी अस्पताल में रात गुजारी और सुबह सात बजे फरियाद लेकर SP ऑफिस पहुंच गई। रीवा में शिल्पी प्लाजा के पीछे स्थित बरगद के पेड़ और हनुमान जी के मंदिर को हटाए जाने का विरोध शुरू हो गया है। भाजपा नेता व पूर्व युवा मोर्चा प्रदेश कार्य समिति सदस्य विजेंद्र गौतम ने कहा कि आखिर एक के बाद एक सिर्फ मंदिरों को ही क्यों निशाना बनाया जाता है। हर बार रात के समय या सुबह सुबह ऐसे कार्यों को अंजाम दिया जाता है। सड़क पर स्थित मज़ारों व मस्जिदों पर तो प्रशासन आंख बंद कर लेता है, उन पर कोई कार्रवाई नहीं होती, लेकिन मंदिरों पर खुली कार्रवाई करता है। ऐसे ही सुपर स्पेशलिटी के सामने बन रही बिल्डिंग के पास भी हुआ था, जिसमें मंदिर की मूर्ति को हटाया गया, लेकिन दूसरों को संरक्षण दिया गया।
विषय ये है कि आपने किस तरह से उसको वहाँ से हटाया और किस तरह से स्थापित किया। देखिए, बहुत सारे विकास कार्य हैं जिसके तहत निश्चित रूप से कई बार हटाना पड़ता है, लेकिन सवाल यहाँ यह खड़ा होता है कि आखिर सड़क से किनारे और वो नाले से बगल से सटा हुआ था, बरगद का पेड़ पुराना था और यहाँ जो बड़े पुराने लैंडमार्क टाइप के जो पेड़ होते हैं शहरों में, उनको संरक्षित किया जाता है, उनको कहीं ना कहीं एक संरक्षण प्रदान किया जाता है, क्योंकि वातावरण भी शुद्ध होता है। मार्केट के बीच का वो बड़ा पेड़ था, उसके नीचे एक छोटा मंदिर था, ज़्यादा बड़ा भी नहीं था, उसे छोड़ा जा सकता था और ऐसी जगह में था कि वो छूट जाए, लेकिन उसको हटा करके आपने उत्तर दिशा से पश्चिम दिशा की ओर बना करके एक चबूतरे में रख दिया। दूसरा, यह भी गारंटी नहीं है कि वहाँ पर मंदिर बनेगा। तीसरा, यह नहीं समझ में आ रहा है कि शिल्पी प्लाजा की जो बाउंड्री है, जो निर्माण कार्य है, उससे पंद्रह फीट पीछे से है, लेकिन वो सड़क के किनारे से प्लाटिंग कैसे दी गई है? क्या सड़क खत्म होते ही उनका जो निर्माण कार्य है वो शुरू हो जाएगा या कुछ जगह वो अपनी पार्किंग के लिए छोड़ेंगे?
और कुछ सवाल ऐसे हैं कि वहाँ कहीं 20 से 25 पेड़ हुआ करते थे, वो 20-25 पेड़ क्या लगाए जाएंगे या नई जगह में लगाए जाएंगे या जहाँ पर वो निर्माण कर रहे हैं वहाँ लगाएंगे, या उस ज़मीन में जो मंदिर था उसके बारे में उन्होंने क्या विचार किया, उस विचार के तहत उनको बताना चाहिए था कि हम इसको हटा करके नया मंदिर बनाएंगे या नहीं बनाएंगे, क्या करेंगे। लेकिन आज रात के अंधेरे में आप मंदिर को हटा देते हैं, सुबह पता चलता है कि वहाँ कुछ नहीं है। एक सनातन धर्म में प्रक्रिया है, यदि मंदिरों को विस्थापित किया जाता है, स्थापित किया जाता है, मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा होती है, तो उसका एक नियम कायदा कानून है, उसका एक संस्कार है। लेकिन आप जिस तरह से ये तानाशाही के रूप में हो रहा है कि कोई भी बिल्डर आता है, कहीं से भी मूर्ति उठाता है और कहीं भी रख देता है, ये निहायत ही गंदा तरीका है और ये अपमानजनक तरीका है। हम देखते हैं इसी शहर के अंदर विभिन्न चौराहों तिराहों के आसपास सड़क में मज़ारें बैठी हुई हैं, मज़ारें हैं, यहाँ मस्जिदें बनी हुई हैं, उस पर किसी तरह की कार्रवाई नहीं होती। मांग उठती है तो सौ बार नापा जाता है, लेकिन जब सनातन धर्म के कोई मंदिर होता है, बड़ा हो या छोटा हो, आप देखेंगे लगातार रात में कार्रवाई होगी, सुबह तड़के कार्रवाई होगी, उखाड़ के फेंक दिया जाए।
रीवा जिले के गुढ़ में हुई गैंगरेप की घटना ने अब राजनीतिक रंग ले लिया है। कांग्रेस इस घटना को लेकर लगातार सरकार और कानून व्यवस्था पर सवाल उठाते हुए सरकार को घेरने का प्रयास कर रही है, जिसके तहत एक ओर जहां जिला कांग्रेस कमेटी आंदोलन कर रही है, वहीं महिला कांग्रेस पीड़िता को न्याय दिलाने के लिए कमर कस रही है। महिला कांग्रेस का एक दल रविवार को घटना स्थल पहुंचा और भैरव बाबा मंदिर परिसर से सटे पहाड़ी क्षेत्र में मंत्रोच्चार व गंगा जल छिड़क कर शुद्धिकरण किया। वहीं कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी द्वारा 5 सदस्यीय जांच समिति गठित कर वस्तु स्थिति की रिपोर्ट प्रदेश कार्यालय भेजने के निर्देश दिए हैं। सतना में नागौद की अदालत ने एक महिला के साथ हुई अश्लीलता और मारपीट के मामले में आरोपी को 5 साल बाद सजा सुनाई। न्यायाधीश वैभव पटेल ने ग्राम मढ़ी थाना निवासी चंद्र बहादुर सिंह उर्फ बड़का को दोषी ठहराते हुए 3 साल के कारावास और 1000 रुपये जुर्माने की सजा सुनाई है। सीधी जिले के संजय टाइगर रिजर्व की मौसी कही जाने वाली बाघिन टी ट्वेंटी एट अपने 4 शावकों के साथ कोर जोन में दिखा देखी गई। सोशल मीडिया पर ये वीडियो सोमवार को वायरल हुआ। वहीं पूरे मामले को लेकर पौड़ी रेंज की रेंजर कविता रावत ने बताया कि ये वीडियो संजय टाइगर रिजर्व क्षेत्र का ही है। संजय टाइगर रिजर्व क्षेत्र में लगातार बाघों की संख्या बढ़ रही है। यहाँ देश के कोने-कोने से पर्यटक बाघों का दीदार करने आते हैं। मध्य प्रदेश के उज्जैन के महाकाल मंदिर में फेमिना मिस इंडिया निकिता पोरवाल ने ताज पहनकर बाबा महाकाल के दर्शन किए। अब इसे लेकर नया विवाद शुरू हो गया है। महाकाल मंदिर के पुजारी महेश शर्मा ने इस पर आपत्ति जताई है। उनका कहना है कि भगवान महाकाल अवंतिका के राजा माने जाते हैं। किसी भी व्यक्ति को उनके सामने सिर पर पगड़ी, टोपी या ताज पहनकर जाने की अनुमति नहीं होती। ऐसा करना मंदिर की मर्यादा का उल्लंघन माना जाता है।
कि भगवान महाकाल राजाधिराज के सामने लोग पगड़ी, टोपी, केप, और ताज, जैसे कि आज एक वायरल जो मीडिया में हुआ है, जो हमारी उज्जैन की ही बालिका है, वो मिस इंडिया बनी है और उसको जो ताज मिला है वो गर्व की बात है उज्जैन के लिए, और भगवान महाकाल उसे और यशस्वी भी करें। लेकिन उस ताज का भगवान महाकाल के समक्ष पहन के जाना कम से कम थोड़ी सी मर्यादा के अनुकूल नहीं है। वो वहाँ जाकर वो ताज हाथों में ले जाके भगवान महाकाल की यदि शरण में रख के और उनसे प्रार्थना करती तो उससे उसका मान भी बढ़ता, सम्मान भी बढ़ता और ताज जो है उसके जो सर पे आया है वो सदैव बना भी रहे, ऐसी भगवान से प्रार्थना थी। लेकिन मर्यादा के अनुकूल ऐसे लोगों को काम करना चाहिए। हमारे उज्जैन की लड़की है, उसने गौरव प्राप्त किया है, लेकिन मंदिर का भी गौरव बना रहे, मंदिर की मर्यादा भी बनी रहे, ये हम चाहते हैं।
जबलपुर में एक सूने मकान में भीषण आग लग गई। इससे घर में रखे गैस सिलेंडर में एक के बाद एक दो बार जोरदार ब्लास्ट हुआ, जिसके चलते पूरा इलाका दहल गया। घटना रांझी थाना के सुभाष नगर में सोमवार तड़के सुबह करीब साढ़े चार बजे की है। दमकल की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया, लेकिन तब तक घर में रखा गृहस्थी का सामान जलकर खाक हो गया। मध्य प्रदेश सरकार ने सरकारी कर्मचारी अधिकारियों का चार प्रतिशत डीए बढ़ा दिया है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने सोमवार को इसकी घोषणा की। इसका फायदा साढ़े सात लाख कर्मचारियों को मिलेगा। ये फैसला जनवरी 2024 से लागू होगा। अब प्रदेश के कर्मचारियों का डीए छियालीस प्रतिशत से बढ़कर 50 प्रतिशत हो गया है। इससे उनको हर महीने 620 रुपये से 5640 रुपये का फायदा होगा। वहीं 10 महीने के एरियर के रूप में 6200 से लेकर छप्पन हजार चार सौ रुपये तक मिलेंगे। हालांकि केंद्र और राज्य सरकार के महंगाई भत्ते में अभी भी तीन प्रतिशत का अंतर है। दिवाली और छठ के चलते लोगों में अपने घर पहुंचने की होड़ मची हुई है। मुंबई, पुणे, सूरत समेत कई शहरों में यूपी, बिहार जाने वाली ट्रेनों में भीड़ उमड़ रही है। यात्रियों की रेलवे स्टेशन पर भीड़ देखते ही बन रही है। हालात ये हैं कि अपने घर शहर तक जाने के लिए यात्री देर रात तक ट्रेनों का इंतजार कर रहे हैं। ट्रेनें भी खचाखच चल रही हैं। स्लीपर कोचों की हालत जनरल कोचों की तरह है। जनरल कोचों में पैर रखने तक की जगह नहीं है। यात्री गेट पर लटक कर तो कोई ट्रेन के टॉयलेट में बैठकर तो कोई जनरल कोचों में कपड़े का झूला बनाकर 1500 से 2000 किलोमीटर की यात्रा कर रहे हैं।
महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने सोमवार दोपहर तीसरी लिस्ट जारी की। इसमें 25 उम्मीदवारों के नाम हैं। पार्टी अब तक तीन लिस्ट जारी कर चुकी है। इसमें कुल 146 प्रत्याशियों का ऐलान किया गया है। जम्मू कश्मीर के अखनूर में सोमवार को सुरक्षा बलों ने तीन आतंकियों को मार गिराया। सुबह करीब साढ़े सात बजे एलओसी के पास भट्टल इलाके में इन आतंकियों ने आर्मी एंबुलेंस पर फायरिंग की थी। हालांकि इसमें जान माल का कोई नुकसान नहीं हुआ। आतंकी फायरिंग के बाद जंगल की ओर भाग गए थे। सेना ने इलाके को घेर कर सर्च ऑपरेशन चलाया। करीब पाँच घंटे की मशक्कत के बाद तीनों आतंकियों को ढेर कर दिया गया। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी दो दिन के चुनावी दौरे पर सोमवार को वायनाड पहुंची। उन्होंने यहां रोड शो किया और मीनानगढ़ी में जनसभा को संबोधित भी किया। मौसम की बात करें तो अक्टूबर के आखिरी दिनों में मध्य प्रदेश में मौसम के तीन रंग देखने को मिल रहे हैं। साइक्लोनिक सर्कुलेशन सिस्टम की वजह से पिछले 24 घंटे के दौरान कई जिलों में बादल छाए रहे। वहीं रीवा, सिंगरौली और अनूपपुर में हल्की बारिश भी हुई। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के पूर्वी हिस्से जैसे जबलपुर, रीवा, शहडोल और सागर संभाग के कुछ जिलों में भी गरज चमक के साथ बूंदाबांदी हो सकती है। भोपाल, इंदौर, उज्जैन, नर्मदापुरम संभाग में दिन में गर्मी का असर बना रहेगा, जबकि ग्वालियर, चंबल संभाग में रात के समय ठंड का असर ज्यादा रहेगा। नवंबर से सभी जिलों में सर्दी बढ़ने लगेगी। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। कल फिर मिलेंगे नई खबरों के साथ। जुड़े रहिए shabd Sanchi से। स्वतंत्र और निष्पक्ष पत्रकारिता के लिए आप हमें सुपर थैंक्स भी दे सकते हैं। धन्यवाद।